अब आपका दिमाग घूम गया बिल्कुल। बोल रहे कि ये ज्ञान प्रताप बोल रहा है कि बाहर कोई खतरा है नहीं और भीतर चोरी रोज हो रही है तो चोर कहाँ है? वैसे मेरे भी घर का नाम ज्ञानू ही है। मेरे पिताजी थे, उनको इस शब्द से बड़ा कुछ प्रेम था। लोग दुलार में अपने बच्चों के बहुत तरह के नाम रखते हैं, उन्होंने मेरा नाम रखा ज्ञानू। आप दुनिया के बाकी सारे काम किसी और से करवा सकते हो। बहुत बड़े आदमी हो साहब आप, 700 करोड़ का बंदा है, जवान और भी से 700 करोड़ का हो गया, तो भी वो एक काम किसी और से नहीं करवा सकता, वो खुद ही करना पड़ेगा। क्या? प्रेम। बाकी सब काम के लिए वो सहयोगी, असिस्टेंट ये वो रख सकता है, प्रेम के लिए भी कुछ रखेगा? भीड़ न तो चिता पर साथ जाएगी न मुक्ति में साथ जाएगी। ये काम तो बिल्कुल निजी है, अकेले करना।
बाहर ज्ञान रहे सिपाही, भीतर भक्ति अधिकाई। हम्म? क्या है भक्ति? कौन करता है भक्ति? करने की बात भी बाद में आती है। भक्त है कौन? जो अनुभव कर रहा हो कि टूटा हुआ है, जिसको प्रतीत हो रहा हो कि कुछ खोया हुआ है, जिसको अपने विभक्त होने का एहसास हो, ये अपूर्णता, अविश्राम, बेचैनी, खलबली, हड़बड़ी स्वीकार करता हो कि भीतर रहती है, वो भक्त है। पर अभी हमने जो बातें कही वो आवश्यक हैं भक्त होने के लिए, पर पर्याप्त नहीं है। तो ये जो पहली शर्त है इसको तो बहुत लोग पूरा कर देते हैं। जो एकदम ही जड़ न हो चुके हों उनको ये अनुभव हो ही जाता है कि भीतर कुछ तो अभी दुखी है, कुलबुला रहा है, असंतुष्ट है, रोगी सा है। लेकिन जो भक्ति की दूसरी शर्त है उसको बहुत कम लोग पूरा कर पाते हैं। दूसरी शर्त है अपनी बेचैनी का सच्चा कारण खोजना। हम बेचैनी के झूठे कारण खोज लाते हैं। बेचैनी का झूठा कारण हमेशा बाहरी होता है। मेरी आय कम है, मेरी आयु ज़्यादा है, व्यापार ठीक नहीं चल रहा, समाज में इज्जत नहीं मिल रही, रिश्ते नाते उलझे हुए हैं, शरीर स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता। बेचैनी है ये तो स्वीकारा, पर बेचैनी का कारण कहीं बाहर ढूंढ निकाला। तो जो भक्ति की पहली शर्त थी वो तो पूरी हो गई कि हाँ, कुछ खंडित, कुछ टूटा, कुछ अपूर्ण है भीतर, वो ठीक है। पर हमने कहा था वो पहली शर्त पर्याप्त नहीं होती, उसके आगे भी कुछ होता है। तो दूसरी शर्त होती है सही कारण स्थापित करना।
बेचैनी के झूठे कारण अनंत हैं। आज धूप नहीं निकली, आज कोहरा बहुत था, मन अच्छा नहीं है। ठंड ज़्यादा है या गर्मी ज़्यादा है, मन अच्छा नहीं है। बाज़ार में कुछ लेने गया था, मिला नहीं तो मज़ा नहीं आ रहा। हुँ? कोई खेल मुझे पसंद है, वहाँ मेरा पसंदीदा खिलाड़ी हार गया, आज थोड़ा खिन्न हूँ। बेचैनी के झूठे कारण अनंत हो सकते हैं। नहाने गया, गर्म पानी नहीं मिला, आप अपने आप को तीन घंटे तक परेशान घोषित कर सकते हो। कोई पूछेगा क्यों परेशान हो, कहोगे आज पानी नहीं था अच्छा गर्म। हुँ? बाहर जा रहे थे, आपकी गाड़ी के आगे किसी और ने सटा कर लगा दी थी, उसकी हटवाने में दस मिनट अधिक लग गए, दस मिनट तक सड़क पे खड़े रहे। वो बात मन पर है, मन अच्छा नहीं है। हम अनंत कारण खोज निकालते हैं बेचैनी के। बेचैनी का हम सच्चा कारण कभी नहीं स्वीकारते, और बेचैनी का सच्चा कारण है बेचैन का होना। बेचैनी का कारण बेचैनी का विषय नहीं होता। बेचैनी का कारण बेचैनी का अनुभोक्ता होता है। बेचैनी का कारण बेचैनी का विषय नहीं, विषयता है। बेचैनी का कारण बेचैनी का अनुभव नहीं, अनुभोग्य विषय नहीं, अनुभोक्ता है। जो बेचैन है वही बेचैनी का कारण है। ये दूसरी शर्त पूरी नहीं होने पाती। पहली तक तो शायद साठ अस्सी प्रतिशत लोग पहुंच ही जाते होंगे, अनुमान से कह रहा हूँ। उसमें भी दस बीस प्रतिशत होते हैं जो नहीं पहुंचते। वो इतने पहुंचे हुए होते हैं, वो कहते हैं हमारा सब बढ़िया, हमें कोई बेचैनी नहीं है। तो उनकी तो हम बात ही नहीं कर रहे। वैसों के लिए श्री कृष्ण ने क्या कहा है, जिन्हें कोई समस्या है ही नहीं। हम्म कल उन्हें क्या कष्ट हो, वो आज ही जब नष्ट हैं। जो नष्ट हो गया होता है उसे कोई दर्द होता है? हाँ, तो जिससे कोई दर्द हो ही ना रहा हो, वो या तो मुक्त है या मुर्दा। मुक्त तो नहीं होंगे तो मुर्दे ही होंगे। तो सबसे गई बीती स्थिति में तो वो होते हैं जो कहते हैं हमें कोई समस्या है ही नहीं, कोई हमको दुख दर्द, बेचैनी, तड़प, छटपटाहट, टूट फूट, भीतरी रोग, समस्या हमें है ही नहीं। ये सबसे गिरी हुई हालत में होते हैं। ये सघन तमोगुण की निशानी है। पूरे तरीके से समाज से, जीवन से, भौतिक प्रकृति से एकदम समायोजित होकर जीने लग जाना। समायोजन समझते हो आप क्या? एडजस्टमेंट ये है। ये बार बार आ जाता है अपनी कुर्बानी देने। कल भी ये आया था, हमने इसका इस्तेमाल करके पता नहीं क्या क्या जान लिया था, सीख लिया था। ऐसों का
शायद अच्छा उपयोग यही है ना, किसी दूसरे के काम आ जाए। अब अपने काम तो ये क्या ही आएगा कि मैंने इसको उठा करके यहाँ रख लिया। हम्म, आप मुझको सर बोल रहे हो, ये सर के सर पे बैठ गया। इसे कोई हर्ष, कोई गौरव कुछ हुआ? ये पूरे तरीके से यहाँ बैठ के क्या हो गया? क्या हो गया? एडजस्ट, एडजस्ट, कोई समस्या नहीं है, ऑल इज वेल। मैंने यहाँ उतार कर रो पड़ा, देखें क्या पता आंसू गिरे इसके, कुछ भी नहीं गिरा। इसको यहाँ डाल दिया, अब ये लिया मैंने और यहाँ से पसीना पोंछ दिया। अपमान लगा इसको कि देखो पसीना पोंछने के काम आ रहा हूँ, लगा कुछ? लगा इसको? कुछ नहीं लगा। ये मज़े से समायोजित है, ये वेल एडजस्टेड है। और अब मैं आगे क्या करने वाला हूँ समझ ही गए होंगे क्या करने वाला हूँ। इसको पाँव के नीचे डालने वाला हूँ। ये क्या करेगा? प्रतिकार, विद्रोह, चीखेगा नीचे से, संतुष्ट, कोई समस्या नहीं। तो ये सबसे निचली स्थिति होती है, इसमें भक्ति की कोई गुंजाइश नहीं। बेचैनी का एहसास ही मर चुका है, जहां ही डाल दिया गया है वहीं ठीक है, कोई समस्या नहीं है। सर पे रख दो तो सर पे ठीक है, और कुचल दो पाँव के नीचे तो वहां भी ठीक है, और नाली में फेंक दो इसको तो वहां भी ठीक है। तो मैंने पसीना पोछा था, यहाँ कुछ गिर जाए नीचे गंदा हो और उसको इससे मैं साफ कर दूं तो भी क्या ये कहेगा कि मेरा कुछ तो ख्याल करो, श्वेत धवल उज्जवल, हम्म, पूर्णिमा का चांद हूं मैं, कुछ कहेगा ऐसा? और मैं इससे नीचे मान लो कुछ गिर गया है, काली कॉफ़ी गिर गई है और सब पोंछ दिया है, काला काला दाग धब्बा कुछ भी लग गया, ये कैसा है? I am okay, all is well, सब बढ़िया, सब चंगा सी। ऐसों का कुछ नहीं होता। भक्ति के लिए सबसे पहले वेदना चाहिए। वेदना माने जानना। जो जानेगा वो दुख को ही जानेगा, जो जानेगा वो दुख को ही जानेगा। आनंद तो वो स्थिति है जिसमें जानने वाला ही मिट जाता है। जब भी जाना जाता है दुख को ही जाना जाता है। सुख, सुख भी तो जाना जाता है। जब सचमुच जाना जाता है तो पता चलता है कि सुख भी दुख का ही एक रूप है, एक संस्करण है। तो इसीलिए जानना और वेदना एक दूसरे के शास्त्र में पर्याय होते हैं। जानना और वेदना एक दूसरे के पर्याय होते हैं, क्योंकि जब भी जाना जाएगा उसमें होगा दुख ही। अगर सचमुच जाना है तो प्रतीति दुख की ही होगी। तो ये पहली शर्त है। हमने कहा दुख का अनुभव मेरे भीतर कुछ रंजित है, कुछ खंडित है, कुछ शंकित है, कुछ कंपित है। ये पहली शर्त। हम्म, हमने कहा है कि 20-30% शायद ऐसे होते होंगे। कैसे? ऐसे, उन्हें जहां भी रख दो वहीं मगन है। ये मग्नता जड़ता है, ये मुक्ति नहीं मृत्यु है। मुर्दे के साथ कुछ भी करो कभी प्रतिवाद करता है क्या? कभी हुआ कि किसी मुर्दे ने उछल के थप्पड़ वगैरह मार दिया हो कि खबरदार जो आग लगाई तो, या कहाँ धूल पे डाल रहा है, अपने ऐसा समझ रखा है, कहीं भी रख देगा? कभी हुआ? अकड़ गया है मुर्दा, उसका हाथ मरोड़े दे रहे हो, खींच तान के उसके कपड़े उतार रहे हो, कुछ उसको फिर पहनाना है अंत्येष्टि से पहले तो कुछ भी करके रगड़ के उसको बांध दिया। कुछ बोलता है क्या? वैसे ही ज़्यादातर लोग कुछ नहीं बोलते, उनके साथ कुछ भी होता रहता है ज़िंदगी में, वो कुछ नहीं बोलते। और जो वो बोलते भी हैं वो भी बस एक मुर्दा आवाज़ होती है, जैसे मुर्दा भी आवाज़ कर देगा। मुर्दे का हाथ अकड़ गया हो, अकड़ जाते हैं मुर्दे मुर्दे का हाथ अकड़ गया हो, आप ज़्यादा ज़ोर से मोड़ो तो आवाज़ आ जाएगी, वो टूटने की आवाज़ होगी। मर जाओ तो पेट में गैस बनने लग जाती है, तो मुर्दा लेटा हुआ है उसको आप ऐसे बिठा दो तो गैस मुंह से निकलेगी, लगेगा मुर्दे ने डकार मारी है। बोलते हैं मुर्दे भी, लेकिन उस आवाज़ में भी कोई चेतना नहीं होती है। ज़्यादातर लोग, बहुत सारे लोग जो कहते हैं कि हमारा सब ठीक ही चल रहा है, हमें ज़रूरत क्या है कुछ जानने समझने की, हम क्यों आगे बढ़ें, क्या करेंगे हम दर्शन पढ़ करके, आत्मज्ञान की आवश्यकता क्या है, ये मुर्दे हैं। इन्होंने अपने आप को जड़ बना लिया है, संवेदना शून्य, क्योंकि संवेदना में भी क्या बैठा है, वेदना। संवेदना का अर्थ ही होता है कष्ट। कुछ निर्णय कर लेते हैं लोग इतना डरपोक होने का कि वो संवेदना शून्य माने नम्ब हो जाते हैं। क्योंकि संवेदना जब भी आएगी, संवेदना को कॉन्शियसनेस, चेतना भी बोलते हैं, संवेदना जब भी आएगी एहसास दुख का कराएगी। तो दुख से बचना है तो अपने आप को क्या बना लो, संवेदना शून्य। ये तीन शब्द एक साथ चलते हैं, शून्य, सूना और सुन्न। इनकी व्युत्पत्ति एक है, शून्य, सूना और सुन्न, एक ही जगह से निकले हैं, पर आगे जाकर के इन्होंने तीन अलग-अलग अर्थ ले लिए हैं। मजे की बात है कि वो तीनों अर्थ एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। शून्य माने एम्प्टी, सूना माने लोनली और सुन्न माने नम्ब, इनसेंसिटिव। और ये तीनों चीज़ें फिर हमेशा एक साथ चलेंगी। अगर इनमें से एक भी चीज़ आपकी ज़िंदगी में है तो बाकी दोनों भी होंगी ही होंगी, क्योंकि तीनों का मूल एक ही है। सुन्न पड़ जाना, असंवेदन हो जाना, जीवन में अकेलेपन, सूनेपन का होना, ये सब एक साथ चलेंगे। एम्प्टीनेस, लोनलीनेस, नम्बनेस, ये तीनों एक साथ चलेंगे। और यहाँ मैं एम्प्टीनेस से वो बुद्ध वाली एम्प्टीनेस की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ being empty of conscious, unconscious. ये सब क्यों होता है? हम कहते हैं, हम कहते हैं अगर चेतना हुई तो दुख का अनुभव होगा, तो इससे अच्छा है अचेतन हो जाओ। आप सर्जरी कराने जाते हैं, आपको एनेस्थाइज क्यों किया जाता है? अगर चेतना रही तो दर्द का अनुभव होगा, इससे अच्छा है चेतना को ही हटा दो। सर्जरी में बात समझ में आती है, थोड़ी देर के लिए किसी विशेष उद्देश्य के लिए ऐसा किया गया कि आपकी चेतना को दबा दिया गया ताकि आपको दर्द ना पता चले। पर बहुत लोग ये काम जिंदगी भर करते जाते हैं, वो सुन्न होने को ही अपनी जिंदगी बना लेते हैं। वो एकदम चारों दिशाओं से ठोस जड़ पत्थर जैसे हो जाते हैं। पत्थर को चोट लगती है क्या? हम अपनी कोमलता मार डालते हैं। हम भीतर के हमारे जो संवेदनशील तंतु होते हैं, नज़ाकत होती है, हमारी जो बारीकी है, सूक्ष्मता है, उसको नष्ट कर देते हैं, क्योंकि जो जितना कोमल होगा, जितना बारीक होगा, उसको उतनी चोट लगेगी। हम अपने द्वार दरवाजे सब बंद कर देते हैं। समझ में आ रही बात? एक बहुत महत्वपूर्ण शब्द होता है वल्नरेबिलिटी, असुरक्षा। वल्नरेबिलिटी माने असुरक्षा। हम अपने आप को पूरी तरह सुरक्षित बना लेते हैं। ज्यादातर लोग अपनी पूरी जिंदगी बिताते हैं अपने आप को सुरक्षित बनाने में। उनको सबसे बड़ी समस्या वल्नरेबिलिटी की होती है, मैं वल्नरेबल क्यों रहूं? पर जो सुरक्षित हो गया है जितना ज्यादा, वो उतना ही ज्यादा मृत भी हो गया है। मुर्दा सबसे ज्यादा सुरक्षित होता है। कुछ बिगाड़ सकते हो मुर्दे का तो बिगाड़ के दिखा दो। सेंसिटिविटी और वल्नरेबिलिटी, संवेदना और असुरक्षा सदा साथ साथ चलेंगे। तो सबसे निचले तल पर तो वो डरपोक, वो कायर बैठे हुए हैं जिन्होंने अपने आप को बचाने की खातिर अपने आप को मार डाला। तर्क देखो क्या गजब, अपने आप को बचाने की खातिर अपने आप को मार डाला। उन्होंने अपने आप को सुरक्षित करने के लिए मृत कर लिया। बंदा था वो मर गया, उसकी ममी हजारों साल से सुरक्षित है। बंदा तो मर गया, चालीस साठ अस्सी, बंदा इससे ज्यादा नहीं चल सकता था। जब तक बंदे रहोगे असुरक्षित रहोगे। बहुत लोग कहते हैं तो मुझे बंदा रहना ही नहीं है, मैं अपने आप को ममीफाई कर दूंगा। वो अपनी ममी बना लेते हैं। ममी पता है ना, मर जाते थे पुराने मिस्र के राजा लोग तो उनके ऊपर बहुत सारे रसायन वगैरह लगा करके, प्रिजर्वेटिव्स, हम्म, और उनको विशेष तरीके से बांध वांध देते थे और उनको एक खास ताबूत में ढक देते थे और फिर उनकी लाशें सड़ती नहीं थी। वो आज भी मिलती हैं, सड़ी हैं, अभी भी आप देख सकते हो कि ये रहा, हजारों साल से सुरक्षित है वो। हम यही करते हैं। हम में से ज़्यादातर लोग चलती फिरती ममीज़ हैं, सुरक्षित परंतु मृत, सुरक्षित पर मृत। ये जीवन की बड़ी प्यारी विडंबना है कि अगर जीना है तो असुरक्षित होकर ही जीना पड़ेगा। जिसे जीवन चाहिए उसे जीवन के साथ की असुरक्षा को स्वीकार करना पड़ेगा। और असुरक्षा कुछ होती नहीं है, असुरक्षा बस अहंकार को लगती है, वो अप्रत्याशा का दूसरा नाम है। इनसिक्योरिटी बस अनप्रिडिक्टेबिलिटी का दूसरा नाम है। जो कुछ भी आपकी उम्मीद के विरुद्ध हो जाता है उसको आप कह देते हो अरे मैं तो असुरक्षित हो गया। रक्षा भी क्या है, आपको कैसे पता कि किस स्थिति में आप रक्षित हो? आपको कैसे पता आप किस स्थिति में रक्षित हो? आप अपने लिए जो आशाएं करते हो उनमें आप अपनी रक्षा मानते हो, यही है ना। तो जो कुछ भी आशा विपरीत हो जाता है आप कह देते हो वो मुझे असुरक्षित कर गया, वरना सुरक्षा क्या बात है, कुछ भी नहीं। आशा अगर ना हो तो सुरक्षा भी नहीं चाहिए। सुरक्षा का अर्थ ही है कि जीवन आशा अनुरूप चले, सुरक्षा और कुछ नहीं। मैंने जैसा चाहा, मैंने जैसा सोचा, मैंने जैसी योजना बनाई, सब वैसा ही चले, इसको कहते हैं सुरक्षा, सिक्योरिटी। ममी पूरी तरह से सिक्योर्ड है, उसके साथ अब ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता जो योजना से हटकर हो। No deviations from the plan possible any more. Planning, planning बहुत बढ़िया प्लानिंग करी और वो प्लानिंग तीन हज़ार साल से चल रही है। बंदा तो प्लानिंग के हिसाब से चलेगा नहीं, बंदा तो मर गया साठ में अस्सी में। मम्मी प्लानिंग के हिसाब से चल सकती है और चल रही है हज़ारों साल से। एक बंदे को एक जगह पे आप रख दो, नहीं हो सकता कि दस साल बाद भी वहाँ मिले, क्योंकि चेतना है, हिलेगा डुलेगा, कुछ होगा, उस पर कुछ प्रतिक्रिया करेगा। मम्मी को आप जहाँ डाल दोगे वो पाँच हज़ार साल भी वहीं मिलेगी बाद में। सब कुछ एज पर द प्लान, योजना अनुरूप चल रहा है सब कुछ। सब कुछ कैसा चल रहा है? योजना अनुसार। समझ में आ रही है बात? जो अपना जीवन जितना अपनी योजना अनुसार बिताने में सफल होते जाते हैं, उनको उतना ज़्यादा लगता है सब चंगासी। कोई पूछेगा तो कहेंगे सब बढ़िया है महाराज, मौजा ही मौजा। उनकी मौज से आशय बस इतना है कि अभी उनकी योजना खंडित नहीं हो रही। और आपकी सब योजनाएं सफल हो सकती हैं अगर आप मृत होना स्वीकार कर लें। आप जितना मुर्दा होते जाएंगे आपकी योजनाएं उतनी सफल होती जाएंगी। आप एक बार प्रश्न पूछ के देखिए अभी अपने आप से, आप कोई योजना बनाओ, उस योजना के सफल होने के लिए बहुत हद तक आवश्यक है कि आप अपनी चेतना को दबाओ। और योजना जितनी लंबी चौड़ी होगी आपको अपनी चेतना को उतना ज़्यादा दबाना होगा, क्योंकि योजना बनाई जाती है आज और लंबी चौड़ी है तो भविष्य में दूर तक जा रही होगी। आज आपने जो विचार था अपना, आशा थी अपनी, वो भविष्य के ऊपर लाद दी। भविष्य में भी तो आप ही हैं ना, तो भविष्य में निर्णय, स्वतंत्र निर्णय करने के सारे अधिकार आपने त्याग दिए आज ही। ये मौत है। योजना का क्या अर्थ है कि मैं अगले पांच साल वैसे बिताऊंगा जैसे मैंने आज निश्चित कर लिया। ठीक, तो आज आपने निश्चित कर लिया, आप राजा हो गए, अगले पांच सालों के आप राजा हो गए। आज आपने एक निर्णय कर लिया, लेकिन आपने पांच साल तक अब कोई निर्णय करने का अपना अधिकार भी खो दिया, खुद ही खो दिया, आप मुर्दा हो गए। आप कह रहे हो अब तो ऐसे ही चलना है जैसा हो गया। मम्मी कोई निर्णय कर सकती है? उसका जो निर्णय होना था हो चुका है, अब सब कुछ योजना अनुसार चल रहा है। समझ में आ रही है बात? और जितना आप अपनी स्वतंत्रता को खोना गंवारा करेंगे, उतना ज्यादा आपकी संवेदना भी मरती चली जाएगी। मनुष्य को जो चुनने का अधिकार मिला है उसमें एक दुर्भाग्यपूर्ण पक्ष ये भी है कि आप अचेतन होना भी चुन सकते हो। आप चुन सकते हो कि मुझे अब कोई संवेदना नहीं होगी, कुछ भी होता रहे, मुझसे कोई सेंसिटिविटी, कोई रेजोनेंस नहीं पाएगा। भक्त के लिए फिर पहली शर्त दुख, बेचैनी, तड़प का एहसास। हिम्मत की कह सके व्यक्ति की अगर मौज है भी मेरे पास तो झूठी है। हिम्मत बहुतों के पास नहीं होती, और जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है वैसे वैसे ये हिम्मत और भी कम होती जाती है, क्योंकि ज़्यादातर लोगों ने अपनी ज़िंदगी बहुत व्यर्थ, बहुत गलत जी होती है। अब पचास साठ सत्तर के हो रहे हैं, अब कैसे मान लें कि पूरी ज़िंदगी बर्बाद जी है? हम्म, तो कहते हैं नहीं बर्बाद नहीं जी, ये सब ठीक है हमारा, सब ठीक है हमारा, सब बढ़िया चल रहा है। कहीं आपको जाना था, और मोड़ पीछे छूट गया, दो ही किलोमीटर आगे आए हो ना तो मुड़ जाते हो आप वापस, कहते हो अरे दो किलोमीटर पीछे वो मोड़ था, ले लो वापस लो, यू टर्न लो, उधर निकल लें। पर मोड़ अगर 200 किलोमीटर पीछे छूट जाता है ना तो आदमी मुड़ता नहीं है, मंजिल ही बदल लेता है। ये होता है उम्र के बढ़ने के साथ। हम फिर असली मंजिल छोड़कर कोई झूठी मंजिल ही स्वीकार कर लेते हैं। हम कहते हैं मुड़ने की कीमत बड़ी भारी है, कौन अब मुड़े, 200 मील आगे आने में ईंधन जलाया है, अब फिर से 200 मील जितना ईंधन जलाएं वापस जाने में और समय लगाएं, और फिर अब उम्र हो गई, इतनी ऊर्जा नहीं है। तो अब भूल का सुधार करने से अच्छा है मंजिल ही बदल लो। और कोई पूछे कि क्या हुआ साहब, आपकी मंजिल तो वो थी ना, तो बोलो नहीं नहीं वो मंजिल बेकार थी, उसमें क्या रखा, असली मंजिल तो बस अब सामने है, 20 किलोमीटर और। बात यह है कि सामने वाली असली नहीं आसान है, बस 20 किलोमीटर पर है, और पीछे वाली 200 किलोमीटर पीछे छोड़ आए तुम, क्योंकि आपको समझाने वाला बताने वाला कोई नहीं था, आपको पता ही नहीं चला आप जिंदगी में कौन से चौराहे पे कौन सा गलत मोड़ लेते आए हो, और उस पर आप बहुत आगे निकल आए। तो आप झूठ बोलते हो, बोलते हो नहीं मेरी तो मंजिल ही आगे थी, मैंने कोई गलत रास्ता थोड़ी लिया है, मुझे तो उधर जाना ही नहीं था, मुझे तो उधर जाना है, मैं तो उधर कोई आया हूँ, बस 20 किलोमीटर आगे मेरी मंजिल है। समझ में आ रही है बात? ऐसे लोगों की शुरुआत भी नहीं होती। ये तो बोल रहे हैं मैं बिल्कुल ठीक चल रहा हूँ, जिनका सब कुछ ठीक चल रहा है वो भक्ति का पहला कदम भी नहीं उठा पाते। पहला कदम ही बहुत ईमानदारी में, बहुत विनम्रता में उठता है। वो विनम्रता जो कहती है ज़िंदगी पूरी बर्बाद कर चुका हूँ, लेकिन जो मेरे पास वर्ष, महीने, लम्हे शेष हैं उन्हें नहीं बर्बाद करना। अचेतन था, झूठ जीता आया, पर अब कुछ जग रहा हूँ तो अब झूठ क्यों बोलूँ। मेरे पास कोई वजह नहीं है ज़बरदस्ती अकड़ दिखाने की। मैं झुकता हूँ, मैं नमित होता हूँ, मैं स्वीकारता हूँ, मैं व्यर्थ ही जिया हूँ। समझ में आ रही है बात ये? हम्म? ऐसा लगता है चांटा पड़ गया हो, अच्छा नहीं लगता ना। उस चांटे से अपने को बचाने के लिए हम बड़ी बड़ी धांधलियाँ कर देते हैं। हम क्या कर देते हैं, मंजिल ही बदल देते हैं। इससे बड़ी धांधली कोई हो सकती है कि जीवन की मंजिल है मुक्ति और आप जीवन की मंजिल बना दो भुक्ति या कुछ और, इस विषय उस विषय को पाने की युक्ति। ये धांधली है, जबरदस्त धांधली है। ये नहीं कि जहां जाना है उसकी ओर चले, जिधर को भटकते बहकते लुढ़कते पुढ़कते बहते बहते पहुंच गए, कह दिया हमें तो यहीं तो आना था, देखा मैं कितना स्मार्ट हूं। नहीं, तुम्हें यहाँ आना नहीं था, तुम यहाँ आने को नहीं पैदा हुए थे, तुम अपने नशे में, अपनी बेहोशी, अपने अज्ञान में बहकते बहते यहाँ तक आ गए हो। अब थोड़ी ईमानदारी दिखाओ, कुछ तो विनम्रता। समझ में आ रही है? लेकिन वो विनम्रता बहुत मजबूती मांगती है। वो सब कुछ जिसको आप कह रहे होते हो मेरा है, स्वीकार करना पड़ता है कि कांकड़ चुन चुन महल बनाया, लोग कहें घर मेरा, कुछ नहीं है, ऐसे ही कचरा इकट्ठा कर रखा है। हम्म? फिर कुछ होते हैं जो मानना शुरू करते हैं कि हाँ रास्ता तो भटक गए, रास्ता तो भटक गए। वो कहते हैं लेकिन रास्ता क्यों भटक गए मैं बताता हूँ। ये बगल में बैठी थी ना, बक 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 बक, पूरा ध्यान भटका दिया, पीछे बैठ और मुंह बंद रख। जब पीछे बैठ गई तो ये जो ये म्यूजिक सिस्टम है ना, खरखरा रहा है, और चोर हैं ये डीलरशिप वाले। मैंने पूछा था एंटीना कहाँ है, बोले इनबिल्ट है, था ही नहीं। ये इतना खरखराया इतना खरखराया कि दिमाग खरखरा गया। नहीं तो हम जैसा ध्यानी पुरुष मोड़ ऐसे मिस थोड़ी करता है कभी। तो पीछे से बोलती है नहीं पर आपने तो कल परसों भी यही किया था, तुझे पीछे भी बैठना है कि डिक्की खोलूं या गड्ढे। ये गड्ढे पूरा खोपड़ा हिला देते हैं। अब आदमी मोड़ पे ध्यान दे कि गड्ढे पे ध्यान दे, तो हम तो गड्ढे देखते रह गए, इतने में मोड़ छूट गया। और भ्रष्टाचार बहुत है देश में, ये साइन बोर्ड नहीं लगाते, और पॉल्यूशन के कारण कुछ तुमको पता भी है, धूल कितनी हो गई है जबरदस्त, मोड़ ही नहीं दिखाई देता। हम ड्राइवर थोड़ी, हम पायलट हैं। जैसे कहते हैं ना कि भाई रनवे पे विजिबिलिटी कितनी है, और अगर कम से कम एक किलोमीटर की नहीं है तो बोल रहे हैं यहाँ विजिबिलिटी नहीं ठीक है, और 400 की हमारी रफ्तार, मोड़ छूट गया पीछे। पूरी दुनिया है गुनहगार। ये इतने बेईमान नहीं है कि कह दें कि मोड़ छूटा ही नहीं है। ये इतने बेईमान नहीं है कि कह दें कि मेरी मंजिल तो आगे ही है, कुछ नहीं छूटा पीछे, मुझे तो जाना ही आगे था। ये इतने बेईमान नहीं है। ये मध्यम दर्जे के बेईमान हैं। इन्होंने पहली शर्त पूरी कर दी है, दूसरी नहीं। इन्होंने इतना तो माना कि गलती हुई है, पर गलती की वजह कौन है? सब दुनिया वाले। ये जो डॉक्टर है ना, इन्हें दवाइयां गलत दे रखी हैं। घुटने की दवाई जाकर के दिमाग में लग रही है। दर्द मेरे घुटने में था, मैंने कहा था घुटने में देना जरा पेन रिलीवर, उसने मुझे दे दिया है ब्रेन रिलीवर, दिमाग ही नहीं काम करता। या कि दवाई इतनी जोर की दे दी कि घुटना जाम हो गया, हम मुड़ना तो चाहते थे तो गियर बदलने को क्लच दबाया तो घुटना आगे ही नहीं बढ़ा, तो गाड़ी आगे आ गई है थोड़ा सा। वो पीछे से फिर से चिची आई, बोली थोड़ा सा नहीं 200 किलोमीटर। बोले ऑटो इजेक्ट लगाऊं क्या, बिना पैराशूट के बाहर जाएगी। पायलट है ना ये, तो इनकी कार में भी पैराशूट होता है, समझ में आ रही है? या फिर वो रास्ते में पड़ी तो थी झुन्नू हलवाई की दुकान, और उससे हमने पूछा था कि रास्ता बता दे, तो उसने बता दिया कि वो ऐसे ऐसे ऐसे। अरे अनपढ़ जाहिल है ये देश, कुछ रखा नहीं है इस देश में। जल्दी बाहर जाऊंगा कहीं, देखो रे वीजा लगाओ यूएस कनाडा कहीं का, ये मुल्क ही गंवारों का है। पूछा तो मैंने दो लोगों से पूछा, दोनों ने गलत बता दिया। वो फिर पीछे से वो भी है हठी, बोल रही पहली बात तो दो से नहीं एक से पूछा था, दूसरे जब वो बता रहा था तो आप सुन कहाँ रहे थे? तू किसी की सुनने दे तब ना, जब देखो तब मुंह चलता तेरा। दोष तो हुआ है लेकिन दोषी सब, या ये कि देखो हमारी उम्र कितनी बढ़ गई है, इस मारे हमें अब ठीक से दिखाई नहीं देता। संसार में ये भी शामिल है क्या, शरीर। शरीर की भी गलती हो सकती है, अपने शरीर की भी गलती हो सकती है, पर अपनी गलती नहीं हो सकती। अपने शरीर की भी गलती हो सकती है पर अपनी गलती नहीं हो सकती। किसी की भी गलती हो सकती है, हमारी नहीं हो सकती। सुधरने के लिए ये स्वीकार करना ज़रूरी है कि जब तक जिसके हाथ में स्टीयरिंग है वो वैसा ही रहेगा जैसा वो है, तब तक गाड़ी गलत मोड़ों और गलत रास्तों पर ही आगे बढ़ती रहेगी गलत मंजिलों की तरफ। बात इसकी नहीं है कि बगल की सीट पर कौन है, बात इसकी नहीं है गाड़ी का मॉडल क्या है, बात इसकी नहीं है डॉक्टर ने क्या दे दिया, बात विजिबिलिटी की नहीं है, बात रास्ता बताने वालों की नहीं है, बात जीपीएस की नहीं है, बात ड्राइवर की है। लांस आर्मस्ट्रॉन्ग थे, बाद में उनके सारे जो बाइकिंग के, साइकिलिंग के पदक थे वो उनसे ले लिए गए, लेकिन एक समय पर उनका राज था बिल्कुल बाइकिंग सर्किट पर, 20 साल पहले, 25 साल पहले की बात है। तो उनकी किताब आई थी, वो मैंने पढ़ी थी, मुझे बड़ी अच्छी लगी थी उस समय। बाद में तो डिस्क्रेडिट हो गए, कैंसर भी हुआ था उनको, कैंसर के बाद वो वापस आए थे और वापस आकर के भी उन्होंने जीते थे टूर्नामेंट। तो उनकी किताब का नाम था it's not about the bike. उनसे कभी किसी ने पूछा होगा tell me what special about your bike, तो उन्होंने जवाब दिया था वही उन्होंने अपनी किताब का शीर्षक कर दिया, it's not about the bike. ये बात जिसको समझ में आने लग जाए, it's not about the car, it's about the driver. It's not about the road, it's about the driver. It's not about the co passenger, it's not about the doctor, it's about the driver. जब तक वो जो स्टीयरिंग पर बैठा है वैसा ही रहेगा जैसा वो है, तब तक ये तो हो सकता है कि भूलों का आकार प्रकार बदल जाए, पर भूलें होंगी, क्योंकि भूलों का कारण कोई और नहीं, भूल करने वाला स्वयं है। भूलों के नाम बदलेंगे, भूलों के चेहरे बदलेंगे, गलतियों का कलेवर बदलेगा। ऐसी नहीं तो वैसी गलती होगी। पिछली बार बायां मोड़ छोड़ा था, आगे दायां छोड़ोगे। पिछली बार गलती ये करी थी कि जो रास्ता बता रहा था उसकी सुनी नहीं, इस बार गलती ये करोगे कि बहुत सुन लोगे उसकी जो गलत रास्ता बता रहा है। लेकिन जब तक आप आप हो, गाड़ी मंजिल की तरफ जाएगी ही नहीं, क्योंकि वो गाड़ी की बात है नहीं, बात ड्राइवर की, चालक की है। It's not about the bike. समझ में आ रही है? ये जानना कि मैं ही अपनी सब दशाओं दुर्दशाओं का कारण हूं, यही सच है। सारे झूठ की जड़ अपने भीतर ही देख लेना, यही सच कहलाता है। सच और कुछ नहीं है। सच कोई विषय नहीं है, कोई वस्तु नहीं है, सच कोई सिद्धांत नहीं है। झूठ को पकड़ लेना ही सच है। सच को पकड़ा नहीं जा सकता, सच को जाना नहीं जा सकता, सच को शब्दों में भी अभिव्यक्त नहीं करा जा सकता, सच की कोई कल्पना नहीं हो सकती, सच का कोई चित्र नहीं बनाया जा सकता। सच आपके विचारों, आपके चिंतन में नहीं आने वाला। आप बैठ करके बहुत गंभीरता से मनन करें तो नहीं पकड़ में आ जाएगा, लेकिन गंभीरता भी आवश्यक है, चिंतन मनन अवलोकन आवश्यक है, उससे झूठ पकड़ में आ जाता है। और ये जो झूठ है पकड़ में आ गया, इसी को सच के नाम से विभूषित कर दिया जाता है। झूठ को पकड़ना ही सच है, अन्यथा सच कुछ नहीं है। सबसे विफल वो लोग रहते हैं जो सच जानने के लिए निकल पड़ते हैं, उन्हें कुछ नहीं मिलता। आप अगर सफल होना चाहते हो तो झूठ जानने निकलिएगा, झूठ भी मिल जाएगा और सच भी मिल जाएगा। जो सच जानने निकलता है उसको सच क्या झूठ भी नहीं मिलता है, और जो झूठ जानने निकलता है वो झूठ तो पकड़ ही लेता है और साथ ही साथ मुफ्त ही बिना मांगे अप्रयास अनायास सच को पा जाता है। आप झूठ जानने निकलिएगा, सत्य को नहीं जाना जाता, माया को जाना जाता है। स्वास्थ्य कभी नहीं पकड़ सकते आप, स्वास्थ्य की तो कोई परिभाषा भी नहीं होती, बीमारियां पकड़ी जाती हैं। झूठ पकड़ो, झूठ। और सबसे बड़ा झूठ ये है कि झूठ बाहर है। जब झूठ को बचना होता है ना तो अपना पता गलत बता देता है, आराम से बच जाओगे ना आप। डिकॉय बोलते हैं इसको, जानते हो ना। कोई अपराधी बचना चाहे तो एक तो ये है कि वो पुलिस से भागा भागा फिरे, और दूसरा क्या है, वो खुद ही किसी तरीके से पुलिस तक अपनी सूचना पहुंचा दे, हम्म, कि वो वहां रहते हैं बब्बन खान, और जहां रहते हैं वहां से एक हज़ार मील दूर। अब पकड़ने वाले सब उधर उसको पकड़ रहे हैं, ये यहाँ बैठ के मौज काट रहे हैं। तो झूठ बचने के लिए अपना पता गलत बता देता है। झूठ पता क्या बता देता है, मैं कहाँ हूँ, यहाँ हूँ। ये भी क्या है, ये भी बाहर ही है, हाँ? यहाँ हूँ, यहाँ हूँ। उदाहरण के लिए किसी ने काम चोरी कर दी। अब दो बातें हो सकती है, काम चोरी इसलिए कर दी क्योंकि आज बिजली नहीं आ रही थी, तो इसमें बिजली विभाग और सरकार वगैरह जिम्मेदार हो गए। और दूसरा ये हो सकता है आज काम चोरी इसलिए कर दी क्योंकि बहुत दर्द हो रहा था कंधे में, इसमें कौन जिम्मेदार हो गया, कंधा जिम्मेदार हो गया। कंधा और बिजली विभाग बराबर के बाहरी हैं, शरीर को अपना नहीं मानना होता है। देख लो ना, दोनों बाहरी हैं, इसीलिए दोनों का बिल्कुल एक जैसा इस्तेमाल होता है। जब काम चोरी करनी होती है तो जैसे बिजली विभाग काम आ जाता है बहाना बनाने को, वैसे ये कंधा भी तो काम आ जाता है बहाना बनाने को। इतना दर्द हो रहा है आज कंधे में, काम कैसे करूं, वैसे ही आज बिजली नहीं आ रही, मैं काम कैसे करूं? तो ये सबसे बड़ा झूठ है कि झूठ बाहर है। सबसे यही पकड़ना होता है, यही पकड़ना होता है, कुछ झूठ वगैरह बाहर नहीं है। ना तो ये जो बगल में बैठी थी इसने रास्ता गलत करवाया है, ना गाड़ी की गलती है, ना सड़क की गलती है, ना रोशनी की गलती है। और प्रमाण इसका यह है कि जब तक मैं ही हूं ड्राइवर सीट पर, गलतियां होती रही हैं, होती रहेंगी। गलती कायम रही है, गलती के कारण बदलते रहे हैं। गलती कायम रही है, गलती के बहाने बदलते रहे हैं, क्योंकि मैं, मैं इसको कहते हैं सच्चाई। इसको क्या बोलते हैं? और जब ये भीतरी सच्चाई आ जाती है तो आदमी बाहर भी सच्चाई देखने लगता है, क्योंकि बाहर हम झूठ देखते नहीं हैं, प्रक्षेपित करते हैं। हमने अभी क्या कहा, झूठ अपना पता गलत बताता है। तो झूठ कहाँ बैठा है? लेकिन वो अपना पता कहाँ बता रहा है? तो झूठ बाहर है क्या? पर हमने झूठ बाहर प्रक्षेपित किया है। जब भीतर के झूठ को बचाने की कोई ज़रूरत नहीं रहती तो बाहर पता नहीं बताना पड़ेगा ना झूठ का, तो बाहर की सच्चाई दिख जाएगी। नहीं समझ में आ रही बात? मैं गुनहगार नहीं हूं, मैं दोषी नहीं, मैंने कुछ नहीं किया, मैं बहुत बिल्कुल भला आदमी हूं भगवान जी का, मैं बढ़िया आदमी हूं। ये जो यहाँ ये बैठी हुई हैं, इन्होंने सब गड़बड़ करी है। भीतर के झूठ को बचाने के लिए क्या करना पड़ा? बाहर बहुत भारी झूठ खड़ा करा पड़ना ना। ये दोनों यहाँ बैठे हैं और बहुत सज्जन लोग हो सकते हैं, बहुत अच्छे लोग हो सकते हैं, लेकिन मुझे एक झूठ बोलना पड़ेगा कि ये बुरे लोग हैं ताकि मैं अपने झूठ को बचा सकूं। झूठ अपना पता इधर से उठा के, वो अपना पता यहां से उठा के कहां रख रहा है? बाहर रख रहा है। लेकिन अगर मैं सुधर जाऊं और मुझे ये कहने की जरूरत न बचे कि इधर सब कुछ ठीक है, यही झूठ है ना कि यहां सब ठीक है। अगर मुझे ये कहने की जरूरत न बचे कि इधर सब कुछ ठीक है, तो मुझे उधर भी झूठ बोलने की जरूरत, उधर झूठ बोलना इसलिए पड़ता है या प्रोजेक्ट प्रक्षेपित इसलिए करना पड़ता है क्योंकि झूठ सबसे पहले इधर है। जब इधर झूठ होता है तो उधर झूठ आ ही जाता है। इधर के झूठ को बचाने के लिए उधर झूठ खड़ा करना मजबूरी हो जाता है। इसी को कृष्ण गीता में कैसे कहते हैं? जब काम भरा हो आंख में सच नजर नहीं आता है। जब यहां झूठ बैठा हो ना, जब यहां झूठ बैठा हो तो सामने भी सच नजर नहीं आएगा। यहां की गंदगी जबरदस्ती कहां को तुमने प्रोजेक्ट कर दी है? बाहर को। तो बोलोगे बाहर क्या है सब गंदा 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 गंदा। पर अगर वो प्रोजेक्शन, वो प्रक्षेपण नहीं कराए तो बाहर जो चीज जैसी है वैसी देख सकते हो, कोई मजबूरी नहीं है। कोई बची अब मजबूरी? कोई अब मजबूरी नहीं। बाहर जो चीज आप उसको वैसा देख सकते। भीतर सच्चाई को देखना और बाहर के तथ्य के प्रति ईमानदार हो पाना, ये दोनों एक ही बात है, एक साथ चलेंगे। जो आदमी यहां ईमानदार नहीं है वो बाहर जो कुछ देख रहा होगा सब उल्टा पुल्टा देख रहा होगा। आप उससे पूछोगे कि दुनिया कैसी है, वो आपको जो विवरण देगा वो बिल्कुल भ्रांत होगा, क्योंकि उसके पास झूठ कहाँ है? यहां। तो उसको बाहर के तथ्य को तोड़ना मरोड़ना पड़ेगा अपने भीतर के झूठ से समायोजित करने के लिए, कंपैटिबल बनाने के लिए। नहीं समझ में आ रही बात? मैं नशे में हूं मान लो, मैं सीधी राह चलते हुए भी गिर गया, तो ये मेरी मजबूरी बन जाएगी कि मैं बोलूं कि सड़क खराब है या सड़क पर तेल पड़ा हुआ है या सड़क पर केले का छिलका पड़ा हुआ है। न सड़क खराब है, न सड़क पे फिसलन भरा तेल पड़ा हुआ है, न वहां केले का छिलका पड़ा हुआ है, पर बाहर झूठ बोलना मेरी मजबूरी बन जाएगी भीतर के झूठ को बचाने के लिए।
जिसके पास भीतर झूठ है वो बाहर सौ तरह के झूठ बोलेगा। और यह भी संभव है कि वो अपने आप को ही आश्वस्त कर ले कि सचमुच सड़क फिसलन भरी थी। बिल्कुल हो सकता है कोई फिसल के गिर जाए। कभी ऐसा हुआ है कि वो ऐसे करे, वो वहां देखता है जहां पे वो फिसल के गिरा है, जहां वो फिसल के गिरा है। क्रिकेटर होते हैं वो बोल्ड हो जाते हैं, वो बोल्ड हो जाते हैं, वापस जाते आते भी मुड़ मुड़ के पिच की ओर देखते हैं। कई बार तो खड़ा हुआ है डिफेंड करने के लिए और गेंद सीम हो गई, उसका ऑफ स्टंप उड़ गया, तो वो अपनी पोजीशन पे खड़ा रहता है और देखता है कि पिच कहां पर करी थी। जैसे कि कोई गलती उसके भीतर कुछ है जो तलाश रहा है कि उसे पिच में दरार दिख जाए ताकि वो ये सिद्ध कर सके कि उस-, उसकी गलती नहीं है, पिच में क्रैक था और क्रैक में पड़ के बॉल नीची रह गई और उसकी गिल्ली उड़ गई। और अगर उसको इतनी सी भी दरार दिख गई तो तुरंत बोल देगा दरार इतनी बड़ी थी। ये भी हो सकता है कि दरार हो ही ना, वो बोल दे दरार है। समझ में आ रही है बात? उसको एक झूठ बचाना है। कौन सा झूठ? क्या झूठ? गलती मेरी है। इस झूठ को बचाने के लिए वो पिच को लेके सौ झूठ बोलेगा। भीतर के झूठ को बचाने के लिए बाहर बहुत सारे झूठ रचने पड़ते हैं, निर्मित करने पड़ते हैं। मेरी थोड़ी गलती है, पिच खराब थी। मेरी थोड़ी गलती है, पिच पे घास ज्यादा थी, बॉल उछल गई। मेरी थोड़ी गलती है, पिच पे धूल ज्यादा थी, बॉल स्पिन कर गई। मेरी थोड़ी गलती। याद आ रहा है कि वो जा रहा है और वो एक बार भी कोई ये नहीं सोच रहा मैंने क्या कर डाला। वो क्या कर रहा है, मुड़ मुड़ के उधर देख रहा है, जैसे वहां भी कोई बैठा हो और उसको बता देगा कि तुम बोल्ड क्यों हुए। हम्म? भीतर के झूठ को बचाने का दाम हम ये चुकाते हैं कि पूरी दुनिया जैसी है नहीं, हमको वैसी दिखाई देने लगती है। जानते हो इसके कितने घातक अंजाम हो सकते हैं? ये आदमी पीछे को जा रहा है, पेवेलियन से निकल के अगला बल्लेबाज आ रहा है, और ये जो पेवेलियन को अब जा रहा है, इसने अपने आप को आश्वस्त कर लिया है कि ये बोल्ड इसीलिए हुआ क्योंकि पिच में दरार है। इतने घातक हम अपने आप को इस हद तक आश्वस्त कर सकते हैं, हमें सचमुच ऐसा लगने लग सकता है कि दुनिया खराब है, ये आदमी बुरा है, ये ऐसा है वैसा है, जो है नहीं हम उसकी कल्पना करना शुरू कर सकते हैं। जो अगला बल्लेबाज आ रहा है उसको भी सलाह देगा, वहां ना पिच में दरार है, दरार, ऑफ स्टंप कवर करके, ऑफ स्टंप कवर करके, और है वहां कुछ नहीं। और अगला सिर्फ इसलिए आउट हो गया कि मिडिल स्टंप की यॉर्कर में वो ऑफ स्टंप कवर कर रहा था। उसको बोल दिया गया था भाई तुम ऑफ की तरफ शफल करना बार बार, और यॉर्कर थी मिडिल लेग पे, वो एलबीडब्ल्यू खत्म। हमें जो कुछ भी लग रहा है ना दुनिया के बारे में, दुनिया वैसी नहीं है। हमारे पास जितने झूठ हैं वो हमारी दुनिया बन जाते हैं। ये लिख लो अच्छे। आपके पास जितने झूठ हैं वही आपकी दुनिया बन जाते हैं। आपके पास जो काम वासना है वो आपके प्रेमी या प्रेमिका का सौंदर्य बन जाती है। जो खासकर जवान लोग होते हैं उनकी दुनिया यही होती है ना, तुम ही मेरी शब हो, तुम ही क्या क्या हो, लब हो, टब हो, बाथ टब हो, जो भी हो। सौंदर्य उसके पास नहीं है। तुम्हारी जो वासना है, विकृति विकार है, वो उसका सौंदर्य बन गया, वरना वहां कोई सौंदर्य नहीं है। आपकी प्रेमिका होगी, जाकर के उसके भाई से पूछो कितनी सुंदर है, वो बताएगा ये चुड़ैल, ये सुंदर लग रही तुझे।
और आप ही जब वासना से खाली थे, आप उसको जानते हो, आप ही के सोसाइटी मोहल्ले कहीं की है, पहले से जानते हो। आप में ही जब वासना नहीं थी तो आप उससे बात बात नहीं करते थे, आपकी लड़ाई और छिड़ जाती थी, वो आपको गिट्टी मारती थी, आप उसके बाल खींच के, लेकिन जब से वासना जगी है तब से कहते हो आ गई मेरी क्लियोपेट्रा। हमारी ही माया हमारा संसार बन जाती है, इसीलिए अद्वैत वेदांत पूरे विश्व को हमारा प्रक्षेपण बोलता है। आपका विश्व आपका प्रक्षेपण है, इससे यही आशय है। आपके भीतर जो कुछ है वही आपकी दुनिया का अर्थ बन जाता है। आपके भीतर घोर डर है तो बहुत सारा पैसा आपकी जिंदगी बन जाता है, सिर्फ इसलिए क्योंकि कायर डरपोक आदमी हो। जिंदगी के सामने खड़े होने का हौसला नहीं तो नोटों की गड्डी के पीछे छुप रहे हो। वल्नरेबिलिटी याद है ना, दम चाहिए ना उसके लिए, वो है नहीं। समझ में आ रही है बात ये? बाहर ज्ञान रहे सिपाही, भीतर भक्ति अधिकाई। बाहर ज्ञान तभी हो पाएगा जब भीतर भक्ति हो। भीतर भक्ति माने भीतर का सच, और बाहर ज्ञान माने बाहर का सच। जिसके भीतर झूठ है, बाहर वो उसी झूठ का विस्तार एकदम से फैला देगा। बाहर आप कुछ तभी जान सकते हो जब भीतर सच के लिए प्रेम हो। बाहर सच तभी पता चलेगा जब भीतर सच के लिए प्रेम हो। जिसके भीतर सच के लिए प्रेम नहीं, उसकी दुनिया सिर्फ झूठ से भरी हुई होगी। और कोई ये कहता थोड़ी है मेरी दुनिया झूठ से भरी हुई है, वो बस ये कहता है मेरी दुनिया है, जिसको हम कहते हैं मेरी दुनिया, माय वर्ल्ड, वो एक झूठ है। वो दी वर्ल्ड नहीं है, वो माय वर्ल्ड है। दुनिया और मेरी दुनिया में जमीन आसमान का अंतर है। दुनिया तथ्य है, मेरी दुनिया मेरी कल्पना है। वो एक व्यक्ति है, ये एक तथ्य है। वो व्यक्ति मेरी जान है, ये मेरी कल्पना है। दुनिया और मेरी दुनिया, इसमें जमीन आसमान का अंतर हो। वो एक घर है, ये तथ्य है। वो मेरा घर है, ये कल्पना है। अजीब लगेगा सुनने में, सोचिएगा, लेकिन मेरे भीतर जो जो कमियां और खोट होती हैं वही आंखों से बाहर निकल के क्या बन जाती हैं? मेरा संसार। कृष्ण कहते हैं ना अर्जुन से कि जैसी तुमको दुनिया दिखती है वैसी है नहीं। हम्म? वो उल्टे वृक्ष का उदाहरण देते हैं। अभी हम वहां पर आएंगे बस दो तीन साल के अंदर अंदर। अब आप लोगों की अनुकंपा है, जिस गति से हम चल रहे हैं उसमें वहां आते आते अभी लग जाएंगे दो तीन साल, क्योंकि आगे के अध्यायों की बात है, बहुत आगे। एक अध्याय में अभी पहले एक अध्याय में पूरा एक भजन लेते थे, अब भजन से एक साखी लेते हैं, ठीक। उसके बाद भी आप कहते हो समझ में नहीं आया, जो समझते हो पता नहीं क्या समझ के वहाँ क्या लिखते हो। तो कृष्ण कहते हैं अर्जुन को कि ये जो दुनिया है ना, जैसी दिखती है उसकी बिल्कुल उल्टी है। ये संसार एक उल्टा महावृक्ष है जिसमें जड़ें ऊपर हैं और शाखें और पत्तियां नीचे को हैं। तो वैसे ही हमें लगता है कि जगत आंखों के माध्यम से हम में प्रवेश कर रहा है। हम दिशा सोचते हैं बाहर से भीतर की है। तथ्य इससे बिल्कुल उल्टा है। जगत हमारी आंखों के माध्यम से बाहर विस्तृत हो जाता है, विकीर्ण होता है। दिशा भीतर से बाहर की है, वो बाहर से भीतर को नहीं आता। हम जैसे हैं वो हमसे निकल के बाहर फैल जाता है। इसीलिए अलग-अलग लोगों की दुनिया अलग-अलग होती है। आप जैसे हो आपकी दुनिया आपकी आंखों से निकल के बाहर फैल जाती है। हम सोचते हैं कि मैं आंख खोल रहा हूं तो दुनिया भीतर आ रही है, जैसे कि दुनिया कोई एक चीज हो। अगर दुनिया आंखों से भीतर आ रही होती तो कोई एक ही चीज होती ना, फिर सबको एक सी दिख रही होती दुनिया। ये मैं दिखा दूं आपको, बहुत साधारण सी चीज है, पानी का ग्लास। यकीन जानिए ये भी आप सबको अलग अलग दिख रहा है। मैं आपसे पूछूं ये क्या है, थोड़ा लिखिएगा इसके बारे में। कोई भी दो लोग एक बात नहीं लिखेंगे, एक ही चीज है, अलग कैसे हो गई? क्योंकि दुनिया बाहर से भीतर नहीं आती है, भीतर से बाहर जाती है। हम जैसे होते हैं वैसा ही हमारे जगत का विस्तार हो जाता है। भीतर सच है तभी बाहर सच हो सकता है। बाहर ज्ञान रहे सिपाही, भीतर भक्ति अधिकाई। भीतर भक्ति और तभी ज्ञान। ज्ञान माने जानना है। जानना है क्या? झूठ जानना है। जानना है माने हकीकत जाननी है ना, तथ्य जानना है। वो तो तभी जानोगे ना जब जानने से प्रेम होगा। भक्ति जानने के प्रति प्रेम का नाम है। मुझे जानना है, मुझे जानने से प्रेम है, इसी को भक्ति कहते हैं। बोध मेरा स्वभाव है, भ्रम में नहीं रह सकता, मुझे जानना है, इसी को भक्ति कहते हैं। ज्ञान को सिपाही क्यों बोला? क्योंकि हमारी बड़ी शिकायत रहती है कि दुनिया आके ठग गई। अगर सचमुच जान लोगे कि दुनिया क्या है तो दुनिया ठग नहीं सकती। तो ज्ञान से बड़ा सुरक्षाकर्मी, सिपाही, कवच कोई और नहीं होता। और बाहर से फिर कह रहा हूं, बाहर से आशा यही नहीं है कि जितने बैठे हैं, ये भी क्या है, ये भी बाहर है। ये जिसको मन बोलते हो ये भी क्या है, ये भी बाहर है। सब बाहर ही है। किसके लिए सब बाहर ही है? अहम के लिए। अहम के बाहर जो भीतर भीतर फैला है उसको क्या बोलते हैं? मन। और अहम ने जो ये शरीर पकड़ रखा है तादाद में करके, उसके बाहर बाहर जो फैला है उसको क्या बोलते हैं? तो सूक्ष्म रूप से अहम के जो बाहर फैला है उसको क्या बोलते हैं? मन। और स्थूल रूप से जो अहम के बाहर फैला है उसको क्या बोलते हैं? संसार। तो सब बाहर ही है। बाहर माने ये नहीं कि ये व्यक्ति, ये व्यक्ति, ये व्यक्ति। बाहर माने वो व्यक्ति भी, ये तन भी और मन भी। भाई जब आप कहते हो अंदर या बाहर, तो किसी संदर्भ में बोलोगे ना, कोई बोले जरा अंदर चले जाना, तो आप तत्काल क्या पूछोगे? किसके अंदर? कोई पूछे जरा दाएं, तो आप पूछोगे दाएं कहां से? ये सारी बातें जो हैं वो संदर्भ सापेक्ष, कॉन्टेक्स्ट सेंसिटिव, स्पेसिफिक होती हैं ना। हाँ, तो अंदर बाहर जब हम बोलें तो अंदर बाहर से आशा ये नहीं है कि खाल के बाहर जो है वो बाहर और खाल के इस तरफ जो है, खाल सीमा रेखा नहीं है। हम बाहर का मतलब समझते हैं इस खाल के बाहर, नहीं, खाल नहीं, अहम के बाहर। सीमा रेखा को सही जगह खींचिए। आप शरीर होते तो हम कहते इसके बाहर जो है वो बाहर ही है, नहीं, आप अहम हैं। आप क्या हैं? आप अहम हैं। तो अहम के बाहर जो है वो सब बाहर ही है। आप अगर शरीर होते तो हम कहते कि ये इसके भीतर जो मांस है वो भीतरी है। अगर ये मेरी सीमा होती तो इसके भीतर जो हड्डी है वो क्या होती? बाहरी, बाहरी या भीतरी? वो भीतरी होती। नहीं, ये मेरी सीमा नहीं है। मैं ये खाल थोड़ी हूँ। मैं कौन हूँ? मैं वो अहंकार हूँ, मैं वो मैं हूँ जो बोलता है मम खाल, मम त्वचा। ये मैं खाल नहीं है, ये मेरी खाल है। तो भाई मेरी खाल है तो मैं खाल से कुछ भिन्न होऊँगा ना। कभी कोई बोलता है मैं खाल हूँ, आप क्या बोलते हो? मेरी खाल। तो आप खाल से अलग कोई होगे? कभी बोला है? ये भी कभी बोला है कि मैं मन उदास है? अरे मेरा मन उदास है माने मन किसी का है, वो कौन है? वो जो है वो आप हो। जिसका है मन वो आप हो। कभी मैं मन नहीं बोलते, क्या बोलते हो? मेरा मन। तो जिसका मन है वो हो आप, न तन हो आप न मन हो आप। तो बाहरी क्या क्या है? जग भी बाहरी है, तन भी बाहरी है, मन भी बाहरी है, सब बाहरी है। हुँ? और ये जो कुछ बाहरी है यही हम कह देते हैं कि हमें ठग लेता है। कभी इसने ठग लिया, कभी उसने ठग लिया। अरे मुझे उठना तो था पर आंखें नहीं खुली, आंखों ने ठग लिया। फ्लाइट छूट गई, आंखें नहीं खुली, आंखों ने ठग लिया। बोलते हो ना, आंखों ने ठग, आंखों ने ठगा। सचमुच तुम्हें उठना होता तो आंखें इनकार कर सकती थी कभी। जब ज्ञान रहता है तो बाहर वाला कोई ठग नहीं पाता, क्योंकि हम जान जाते हैं कि ठग तो बाहर है। जब ज्ञान रहता है तो कोई बाहर वाला ठग नहीं पाता, क्योंकि हम जान जाते हैं कि ठग तो बाहर, ठग तो बाहर, ठग तो बाहर। तो अब जवाब दीजिए, कौन ठगवा नगरिया लूटल ले? कौन है वो ठग? कौन ठगवा नगरिया लूटल रे? कहाँ है ठग बताओ? उंगली किधर को करूं, किधर को करूं? ये है, बाहर निकल। ठग कहाँ है बताओ? वो उधर उस वाली कुर्सी पर बैठा है, यही है, कोने में छुप के बैठा है। कौन है ठगवा? एक ही ठग है। और जो ज्ञान रूपी सिपाही है ना, मालूम है वो क्या बताता है? वो बताता है ये नहीं कि ठग बाहर है, वो बताता है ऑल क्लियर। क्या बोलता है? अगर ज्ञान है तो ये जो सिपाही खड़ा करा है ये बताएगा बाहर तो कोई ठग, क्योंकि चोर बसे हैं घट के भीतर। चोर बाहर नहीं है, चोर तो यहाँ घट के भीतर ही बसा हुआ है। क्या था ये? घट के भीतर चोर लगत हैं, बैठे घात लगाई, अब से खबरदार रहो भाई। ज्ञान वो सिपाही है जो आपको झूठे दुश्मनों से आजाद करे। सच्चा दुश्मन होता तो ज्ञान आपको बताता कि उधर से ठगा रहा, उधर से ठगा रहा, उधर से। ज्ञान वो सिपाही है जो कहता है अरे तुम गलत जगह शत्रु की अपेक्षा कर रहे हो। आजकल एक शब्द बहुत चलता है, शत्रुबोध। हम्म, जो लोग लड़ने को बहुत तैयार रहते हैं बोलते हैं शत्रुबोध होना चाहिए, शत्रुबोध बहुत जरूरी है। ये शत्रु है, वो शत्रु है, उस समुदाय के लोग शत्रु हैं, उस देश के लोग शत्रु हैं, गोरे लोग शत्रु हैं, यूरोप शत्रु है, अमेरिका शत्रु है, चीन शत्रु है, सब शत्रु है, मुसलमान शत्रु है, ईसाई शत्रु है, शत्रु बोध होना चाहिए। लेकिन जानने वालों ने क्या बोला है? घट के भीतर चोर रहत हैं, बैठे घात लगाए। वो कहते हैं एक ही शत्रु है और वो इधर कहीं नहीं है, वो इधर है। और इधर जब दुश्मन नहीं होते तो बाहर खतरा प्रतीत होना बंद हो जाता है, क्योंकि जिसको भी खतरा हुआ है, कभी भी जिसकी भी कभी हानि हुई है, उसकी हानि यहाँ से हुई है। लेकिन चूंकि वो ऐसा है कि उसकी हानि हो, तो हानि हो जाने के बाद भी बुद्धू को अकल नहीं आती, वो सोचता है हानि किसी बाहर वाले ने करी है। हानि बाहर वाला कभी नहीं करता, हानि हमेशा यहाँ वाला करता। यहाँ से आप ठीक हो, हम देखते हैं बाहर से कोई कैसे आपकी हानि कर लेगा। यहाँ की हानि ही आपको मजबूर कर देती है कि आप अपने शत्रु की कल्पना कहीं बाहर कर डालो। यहाँ से हानि हो गई ना, हानि माने कमी, कुछ टूट फूट, कुछ गड़बड़ हो गई है, तो उस मारे आप सोचते हो वो आकर के ठग गया मुझे, वो आके ठग गया। तो इसीलिए ज्ञानियों ने आपसे कहा, विचारो कौन ठगवा नगरिया लूटल रे। क्यों विचारने को कहा है? क्योंकि बिना विचारे तो हम सबके पास पहले से उत्तर है ही तयशुदा कि ठग कहाँ बैठा है, वहां बैठा है, वो रहा ठग। तो कहते हैं ना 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 ना, सचमुच गौर से देखो क्या ठग वहां है, तुम्हारा दुश्मन वहां है, तुम्हारा दुश्मन वहां। तो आपके पास ज्ञान नहीं था, आपके लिए कल्पना करना आसान था कि ठग कहाँ है। फिर आपने कहा चलो जरा सा सिक्योरिटी बढ़ाई जाए, गार्ड लेके आओ, गार्ड। और उस गार्ड का क्या नाम? ज्ञान प्रताप। तो उसको आपने खड़ा कर दिया। पहले आपके पास कोई सिक्योरिटी थी नहीं, कोई सुरक्षाकर्मी था नहीं, तो आप अपना बैठे हुए थे घर के भीतर और घर के भीतर रोज लूट रहे थे, पता चलता नहीं था कौन लूट रहा है। तो क्या सोचते थे कौन लूटता है? बाहर से कोई आता हमें लूट के चला जाता है। बाहर घूम रहे सब चोर उचक्के लुटेरे, यही आते हैं और हमें रोज लूट लेके चल लूट। तो आपने बाहर क्या खड़ा करा? गार्ड, सिक्योरिटी। और उसने आपकी क्या सूचना दी? बाहर तो कोई खतरा। अब आपका दिमाग घूम गया बिल्कुल, बोल रहे कि ये ज्ञान प्रताप बोल रहा है कि बाहर कोई खतरा है नहीं और भीतर चोरी रोज हो रही है, तो चोर कहाँ है? Let's fire the guard, fire the guard. बंद करो रे, एक जनवरी आ रही है, नया साल, नई शुरुआत। और नई शुरुआत ये है कि ये बंद करो गीता वगैरह, ये नई चीज होगी। पिछले चार महीने से फंसे हुए थे, फायर द गार्ड, यही तो नई शुरुआत है। कुछ तो अलग करना है ना। हमारी सारी शुरुआतें नई मूर्खताओं की तो शुरुआतें होती हैं। जो आप कुछ बोलते हो, now I am going to begin something new, so so what's the new stupidity please? New माने क्या होता है? आप तो ओल्ड ही हो, द ओल्ड इडियट। जब ओल्ड इडियट कोई न्यू हरकत करने जा रहा है तो वो न्यू क्या होगी? इडियोसी। और क्या होगी? The old idiot trying his hand at something new. क्या अर्थ हुआ इसका? More idiocy, which is calling as new idiocy. तो लेट्स फायर द गार्ड, क्योंकि गार्ड ने आगे क्या बताया कि बाहर तो कोई खतरा है ही नहीं, और अगर बाहर कोई खतरा है नहीं तो इसका तो सीधा निष्कर्ष ये निकलता है कि मैं ही चोर हूं, मैं ही अपने घर में चोरी कर रहा हूं। बदतमीज, तू मुझे चोर ठहरा रहा है, तू मुझे चोर ठहरा रहा है, तुझे पता भी है तूने जो बोला उससे निष्कर्ष क्या निकल रहा है, क्या निष्कर्ष निकल रहा है? अगर बाहर कोई चोर नहीं है और चोरी हो ही रही है तो माने थप्पड़ मार दूंगा, निकल यहां से बाहर। लेट्स फायर ज्ञान प्रताप। वैसे मेरे भी घर का नाम ज्ञानू ही है, पता नहीं, मेरे पिताजी थे, उनको इस शब्द से बड़ा कुछ प्रेम था। कबीर साहब के लिए काशी में एक नाम ये भी था, उन्हें बोलते थे ज्ञानी जी। तो पिताजी मेरे वहीं से थे, तो उन्होंने, लोग दुलार में अपने बच्चों के बहुत तरह के नाम रखते हैं, उन्होंने मेरा नाम रखा ज्ञानू। चलो ठीक है, तो लेट्स फायर ज्ञान प्रताप, क्योंकि ये जो बता रहा है उससे तो यही अर्थ निकला कि तूने चोर बोला मुझे। ऐसे भक्ति का अर्थ है जानना कि बेचैनी और बेचैन एक हैं, कि चोरी और चोर एक हैं। जिसके घर चोरी हुई है वही चोर है, जिसको बेचैनी हुई है वही बेचैनी का कारण है। ये सुनने में ही थोड़ा सा मन ऐसा लग रहा है सारे दुश्मनों को क्लीन चिट दे दी। अरे वो आपको पता भी है वो मेरी जिंदगी में क्या क्या करके गया है, और आप बोल रहे हो कि चोर मैं हूँ। अजी आप पे जब बीतेगी तो पता चलेगा। मैं बताती हूँ अपनी, मेरे साथ ये किया, मेरे साथ वो किया, जो कुछ भी किया, जिसने भी किया, किसके साथ किया, आपके साथ किया। कुछ समझ में आ रही है बात? आप मौजूद हो तभी तो आपके साथ किया ना। क्यों मौजूद हो? जो कुछ भी हो रहा है उसके लिए मौजूद क्यों हो? हो तभी तो हो रहा है। ज्ञान प्रताप जी आपका उदाहरण तो मस्त है, लेकिन मन अभी भी त्रस्त है, क्योंकि इसमें एक खोट है। क्या बाहर वाला कुछ करे, हम मौजूद हैं, उसमें तो आपने हमारी त्रुटि बता दी, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि कोई दुर्घटना हुई हो, हमारे घुटने पे अभी भी चोट है, हम्म, वहां से हम अपनी मौजूदगी कैसे हटा लेते? साहब आप आपका घुटना नहीं हो, पहली बात। दूसरी बात, सड़क दुर्घटना में आपके घुटने पे चोट लग सकती है, आप पर चोट लगे वो बराबर की बात नहीं है। सड़क दुर्घटना में आपका घुटना टूट सकता है, आप टूट गए हो, ये बराबर बात नहीं है। घुटने का टूटना और आपका टूटना एक ही बात नहीं है, क्योंकि आपका होना और घुटने का होना एक बात नहीं है। ना हम देहास्मि, मैं मेरी देह नहीं हूं, घुटना टूटा है, हम थोड़ी टूट गए। तो छोड़ दो ये प्रलाप कि दुश्मन बाहर है, जिसने आपको चोट पहुंचाई वो बाहर है। जब भी चोट पहुंची है आपको पहुंची है, और आप, आपकी संप्रभुता हो, आपका स्वभाव है पूर्ण स्वतंत्रता, कंप्लीट सॉवरेनिटी। आपके साथ जो कुछ भी हो रहा है दूसरा उसका निमित्त हो, हो सकता है, ठीक, यहां तक हमने दे दिया, उपादान नहीं हो सकता। ये कारणता, कॉजेलिटी के होते हैं। आप बोलते हो कुम्हार ने घड़ा बनाया, मिट्टी के बना बना लेता क्या? कुम्हार बाहर हो सकता है पर मिट्टी आप हो, तो अगर घड़ा बना है तो दोष कुम्हार को क्यों दे रहे हो? वो निमित्त है बस, मिट्टी आप हो। मिट्टी ना होती तो कौन सा कुम्हार घड़ा बना लेता? आपसे कोई पूछता है कभी कि घड़ा किसने बनाया, कभी बोलते हो मिट्टी ने बनाया? यही तो भूल है। हम कभी भी जो मूल कारण होता है उसको नहीं देख पाते, हम हमेशा निमित्त कारण को पकड़कर बैठ जाते हैं। बाहर वाला अगर गुनहगार है भी तो बस निमित्त के तौर पे, और अगर कुम्हार ने बनाया है घड़ा तो मैं कह रहा हूं कुम्हार बना के दिखा देना बिना मिट्टी के, मिट्टी ने बनाया है। ये तो संभव है कि कुम्हार न रहे तब भी घड़ा बन जाए, प्रकृति के संयोग है, बिल्कुल बन सकता है, बस संयोगवश मिट्टी एक ऐसा आकार ले सकती है कहीं पर, किसी समय पर, कई सालों में एक बार, कि वो आकार घड़े जैसा लगे। बिल्कुल हो सकता है, पूरी तरह से घड़ा ना हो, गोल गोल बिल्कुल घड़ा ना हो, पर किसी अन्य आकार का पात्र बन सकता है संयोगवश भी। बिना कुम्हार के तो पात्र बन सकता है, बिना मिट्टी के तुम पात्र बना के दिखा दो। आप मिट्टी हो अपनी, आपके साथ जो कुछ भी होता है आप उसके उपादान कारण हो, आपके बिना नहीं हो सकता। ज्ञान आपकी यही बता देता है, बाहर जो थे वो पहली बात तो ठग है नहीं, और अगर वो चोट दे भी रहे हैं तो क्या है, निमित्त मात्र। असली कारण तो यहां बैठा है, यहां समझ में आ रही है ये ये बात हमसे हमारे बहुत सारे बहाने सहारे छीन लेती है। हमारी जिंदगी जीने का एक बहुत बड़ा सहारा यही होता है, मैं तो शोषित हूँ, मैं तो विक्टिम हूँ। तुम्हें पता भी है इस खुदगर्ज जमाने ने क्या क्या सितम ढाए हैं हम पर। आप उनसे कहिए कुछ भी बताओ, कोई भी चीज सुनाओ, every story is a sob story. इनसे कभी कह मत दीजिएगा कि चाय पिला दो, या आंसू मिला के ही पिलाते हैं। बोलते ये लीजिए खास जापानी नमकीन टी। अब आपसे सवाल पूछ रहा हूँ, ईमानदारी से सोचिएगा और लिख दीजिएगा, क्या हमारी भी हर स्टोरी सॉब स्टोरी ही नहीं है? सॉब स्टोरी का अर्थ यही नहीं होता है कि मैं रो पड़ी। सॉब स्टोरी का में ये भी होता है ज़माना तो मुझे रुलाने आया था पर मैं डट, ज़माना तो रुलाने आया था। और ये अपने आप में दुख की बात है कि ज़माना रुलाने आया था। ज्ञान सिपाही बताता है कि ज़माने की कोई रुचि नहीं है आपको रुलाने में। जीवन पूरे तरीके से व्यक्ति निरपेक्ष है। प्रकृति अपने नियमों पर चलती है, प्रकृति की कोई मंशा नहीं है ना आपको सुख देने की ना आपको दुख देने की। प्रकृति के पास बस अपने नियम हैं। अगर कोई मर गया तो प्रकृति उसको इसलिए नहीं मार रही कि परिवार वाले दुखी हो जाएं, न प्रकृति किसी को बूढ़ा इसलिए कर रही है कि वो व्यक्ति दुखी हो जाए। उसके नियम है, काम चल। पर हमारी कहानियों में तो यही रहता है कि दुनिया आई मुझे सताने। जब ज्ञान सिपाही होता है तो आके बोलता है बाहर तो कोई दुश्मन, वो मजबूर करता है सॉब स्टोरी को कि बनो जॉय स्टोरी। पर सॉब में सुविधा है। सॉब माने इतना वेल एडजस्टेड मना ही नहीं कर रहा। बात ये नहीं कि आंसू पोंछ रहा हूं, बात ये कि नकली आंसू पोंछ रहा हूं, तब भी नहीं कह रहा कि अरे जब है नहीं आंसू तो काय को जबरदस्ती ऐसे ऐसे कर। वेल एडजस्टेड तौलिया, एकदम सफेद कपड़े पहन के चलता है, समाज में बहुत इज्जत पाता है। देखो यहाँ पे लाके रख दिया गया, आप सब यहाँ नीचे बैठे ऊपर बैठा है, क्या इसको प्रतिष्ठा का स्थान मिला है? वेल एडजस्टेड तौलिया, कभी किसी से बहस नहीं करता, नानुकुर नहीं करता, कोई विद्रोह नहीं किया इसने आज तक। बताओ कैसे कैसे काम कराने, सारे कर देगा। ये तो यहाँ बैठा है, कुछ भी पहुंच सकता है, आगे आपकी कल्पना पर। भक्ति क्या है? बाहर देखने को भक्ति नहीं के, यहाँ ये है, यहाँ वो है, वो फलानी जगह है, उसकी बड़ी महिमा है, फलाना यहाँ चले जाओ, पर्वत, नदी, जंगल, पहाड़, ऐसा वैसा, ये दिशा वो दिशा, ये वस्त्र वो पात्र। भक्ति का इन सब से क्या संबंध? भक्ति माने लिखो, जब भी कहा जाए भक्ति मार्ग तो उसको पढ़िएगा प्रेम मार्ग। भक्ति माने प्रेम, भक्ति माने प्रेम के नीचे लिखिए प्रेम करना किसको है? अहम को। तो प्रेम का एकमात्र अधिकारी कौन है? आत्मा। ये तीन याद है ना, बहुत दिनों से इनको हमने याद नहीं किया, आप भूल तो नहीं गए? प्रेम करता कौन है? ये औलाद किसकी है?
प्रकृति। आया पर प्रेम में है तो भक्ति का अर्थ है इससे अनन्य प्रेम, आत्मा से अगाध प्रेम ही है। आगे बात हो रही सुरति की। सुरति ज्योति हरदम सुलगे कसकर तेल चढ़ाई। सुरति क्या है? रति माने क्या है? रति माने एकदम साधारण अर्थ में समझो तो रति माने एक तरह की लिप्तता। रति का दूर का संबंध हम आसक्ति से भी जुड़ सकते हैं। रत रहना, मगन रहना, संबंधित रहना, रति के ये सारे अर्थ होते हैं। एकदम शारीरिक तल पर आओ तो रति का अर्थ हो जाता है काम क्रीड़ा। मानसिक तल पर जाओ तो रति का अर्थ हो जाता है लिप्तता, और आध्यात्मिक तल पर जाओ तो रति सुरति बन जाती है। सुरति का अर्थ होता है आत्मा में सदा लीन रहे अहंकार। अहंकार आत्मा रत है, इसको कहते हैं सुरति। कामदेव की पत्नी का नाम है क्या? रति। तो रति का शारीरिक अर्थ पर, शारीरिक तल पर अर्थ होता है संभोग। मन पर जब आप बोलते हैं इसको रति चढ़ी हुई है, भाषा में ऐसे कहते हैं, तो उसका अर्थ होता है कि ये किसी चीज का दीवाना हो गया है, किसी विषय के पीछे पागल हो गया, मोहित हो गया है। और वही जो रति शब्द है वो आध्यात्मिक तल पर आकर सम्मान पा जाता है, वो सुरति बन जाता है। सुरति भी एक तरह का दीवानापन है, गहन प्रेम है सुरति। अहम आत्मा के गहरे प्रेम में पड़ गया है, इसको सुरति। तो सुरति ज्योति हरदम सुलगे कसकल कसकर तेल चढ़ाई। ये जो आखिरी चार शब्द हैं बहुत महत्वपूर्ण है। कसकर तेल चढ़ाई। अहम को आत्मा से प्रेम होगा कि नहीं, संयोग की बात नहीं है, चुनाव की बात है। तेल चढ़ाओगे तो होगा, तेल नहीं चढ़ाओगे तो नहीं होगा। कसकर तेल चढ़ाई माने अहम को आत्मा की ओर जाने के लिए मिटना पड़ता है, जलना पड़ता है। ज्योति सुलगे, जलना पड़ता है। और उस जलने में खासियत ये कि खुद ही तेल चढ़ाना पड़ेगा आत्मदाह के लिए। तुम्हारा प्रज्वलन होगा ही नहीं अगर तुम नहीं चाहो। ये आत्मदाह है। आत्मदाह समझते हो ना? स्वयं ही स्वयं को निपटा देना। तो भाई निपटना है तो आग भी खुद ही लाओ और ईंधन भी खुद ही बनो। जाओ तेल लेकर आओ, कसकर तेल चढ़ाई। ये काम कोई बाहर वाला आपके लिए नहीं कर सकता। यहाँ संयोग नहीं चलेंगे, यहाँ संसार नहीं चलेगा, यहाँ तो चैतन्य चुनाव करना पड़ता है कि हाँ मैं मिटना चाहता हूं। अपनी ही ज्वाला में जलना पड़ता है। और आप जल सकते हो क्योंकि आप कौन हो? आप अहम हो। अहम क्या होता है? कचरे का ढेर। कचरे का ढेर बहुत आसानी से जल जाता है ना। आत्मा क्या है? कुछ नहीं है। कचरे का ढेर राख हो गया, राख उड़ गई, जो खाली साफ स्थान बचा उसी को आत्मा कहते हैं, आकाश। <clears throat> जहां कचरा था वहां अब क्या है? आकाश। तो आत्मा को इसीलिए बार बार आकाश की उपमा दी जाती है, उपाधि आकाशवत है आत्मा। अष्टावक्र बार बार बोलेंगे आत्मा आकाशवत है, आकाश आकाश, बार बार। व्योम, अष्टावक्र गीता में कहते हैं, व्योम। अहम क्या है? कचरा, उसी को जलाना है, कसकर तेल चढ़ाई। जला दो ये, हम कचरे हैं और इस कचरे को निपटा देना है, यही मुक्ति है। करना खुद पड़ेगा, निर्णय अपना है, किसी की प्रतीक्षा मत कर। समाज संयोग काम नहीं आएंगे, यहाँ तक कि गुरु और ग्रंथ भी काम नहीं आएंगे। ये मामला इतना निजी है कि खुद ही करना पड़ता है। प्रेम की आउटसोर्सिंग होती है क्या? डार्लिंग आज बहुत बिजी हूँ, let me send you my secretary, ऐसा करा? आप दुनिया के बाकी सारे काम किसी और से करवा सकते हो। बहुत बड़े आदमी हो साहब आप, 700 करोड़ का बंदा है, जवान और भी से 700 करोड़ का हो गया, तो भी वो एक काम किसी और से नहीं करवा सकता, वो खुद ही करना पड़ेगा। क्या? प्रेम। बाकी सब काम के लिए वो सहयोगी, असिस्टेंट, ये वो रख सकता है, प्रेम के लिए भी कुछ रखेगा? कोई आके बता रहा है देखिए 4 एजेंसी से प्रपोजल्स आए हैं, हम्म? सब आईएसओ सर्टिफाइड है लव मेकिंग में, <clears throat> आप बाकी ज़रूरी काम संभालिए, ये वाला काम आपके लिए ये एजेंसी करेगी। ऐसा तो नहीं होता, ये काम खुद ही करना पड़ेगा। It's even more personal than love making. और जैसे उसमें आप किसी का हस्तक्षेप बर्दाश्त नहीं करते या करते हो, अच्छा नहीं लगता ना, वैसे ही इसमें भी किसी का नहीं। कोई बता सकता है, कोई समझा सकता है, कोई रोशनी थोड़ी दिखा सकता है, कोई इशारा कर सकता है, कोई आग्रह, उदाहरण, आदर्श, इनका उपयोग कर सकता है। ये सब काम आते हैं ना। आग्रह कर दिया, कोई आदर्श दिखा दिया, कोई उदाहरण बता दिया, ये सब हो सकता है। लेकिन आत्मदाह तो आत्म को ही करना पड़ेगा, स्वयं ही। बहुत निजी बात है। हम्म? जैसे घर वाले ऑपरेशन थिएटर तक छोड़ने आए हो, जो आपको बहुत प्यार भी करता हो, उसके कदम कहाँ तक जा सकते हैं? बस ओटी के बाहर तक एक सीमा खिंची हुई है, उसके भीतर तो जिसको आप जान से चाहते हो वो भी ना आए। इसीलिए फिर जानने वालों ने इसकी तुलना मृत्यु से भी करी है। तो अहम को वो स्त्री की उपमा देकर कहते हैं कि, और आत्मा को कहते हैं आत्मा पुरुष है, आत्मा पुरुष है, अहम स्त्री है। और कहते हैं इसकी डोली उठनी है और इसे जाना होगा, ये पिता के घर नहीं रह सकती। पिता कौन है? प्रकृति। या माँ के घर नहीं रह सकती, ऐसे कह दो, ये माँ के घर नहीं रह सकती। माँ कौन है? प्रकृति। अरे माँ के घर पैदा हुई है, पर प्रेम तो इसको पुरुष से ही है, तो इसे पुरुष के यहाँ जाना होगा और इसको डोली पे बैठना होगा। उन्होंने उस डोली की तुलना अर्थी से करी है। कहना ठीक वैसे डोली पे अकेले बैठना होता है जैसे अर्थी पर भी अकेले जाना होता है, ये दोनों एक। बहुत सुंदर कबीर साहब का है और उसको मैंने जब भी सुना है, अभी बहुत महीने हो गए सुना नहीं, आज याद आ गई। आई गमनवा की साड़ी, उसको उसको पढ़िएगा और भीतर कुछ दरकेगा। वो जो गमन, गमन माने विदाई, वो जो गमन की साड़ी है जिसमें उसकी विदाई होनी है, वो वास्तव में क्या है? हाँ, वो अर्थी का कपड़ा है।
बहुत सुंदर भजन है। <clears throat> किसी को याद? साज सिंगार पिया ले आए और कहरवा चारी। तो कहते चार कहार, जो पहले जो डोली ले आते थे उनको कहार बोलते थे, दो पीछे लगते थे, दो आगे, और चार ही लगते हैं अर्थी में भी। तो उन्होंने इन दोनों चीज़ों की, जो मुक्ति की प्रक्रिया है और जो मृत्यु है, उसको एक माना है। आत्मदाह है ना, जब शारीरिक तल पर हो जाए तो मृत्यु है, और दोनों में ही एक ही बात है, राम नाम सत्य है। पर जब पर जब दूसरे बोल रहे हो राम नाम सत्य है और आप चुप पड़े हो तो मृत्यु है, और जब आप बोल रहे हो राम नाम सत्य है और दूसरे चुप पड़े हो तो मुक्ति है। समझ में आ रही बात? अहम शेष रह गया, शरीर चला गया। अहम के शेष रहते हुए भी शरीर चला गया, इसको कहते हैं मृत्यु। और शरीर अभी है, शरीर की कोई समस्या नहीं, शरीर है, अहम चला गया, इसको कहते हैं। तो दोनों थोड़े थोड़े एक जैसे हैं, और दोनों ही काम बिल्कुल निजी हैं, अकेलेपन के हैं। जो लोग भीड़ के अभ्यस्त हैं उनके लिए नहीं ये मामला। भीड़ न तो चिता पर साथ जाएगी न मुक्ति में साथ जाएगी। ये काम तो बिल्कुल निजी है, अकेले करना।
खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई। गुरु दीन्हा माल खजाना, गुरु दीन्हा माल खजाना, राखो जुगत लगाई, राखो जुगत लगाई। पावरती घटने नहीं पावे, पावरती घटने नहीं पावे। दिन दिन होत सवाई, दिन दिन होत सवाई। अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई। क्षमाशील की माला पहनो, क्षमाशील की माला पहनो, ज्ञान वस्त्र लगाई, ज्ञान वस्त्र लगाई।
दया की टोपी सिर पर देके, दया की टोपी सिर पर देके, और अधिक बन आई, और अधिक बन आई। अब से खबरदार रहो भाई, अब से खबरदार रहो भाई।
मैं डिप्रेशन में चले गई थी। अ, से, मैं थर्ड ईयर कर रही थर्ड ईयर में थी बीएससी नर्सिंग कर रही हूँ मैं। तो सात महीने तक मैं कॉलेज नहीं गई थी घर चले गई थी स्वेयर डिप्रेशन हो चुका था। उस टाइम पे शॉर्ट्स जैसे अपने आप ही फोन जैसे मैं देखती थी तो आचार्य जी के शॉर्ट्स आते थे। तो उस टाइम पे मैंने उन्हें सुनना शुरू किया था। तो उसके बाद मैंने दो तीन बुक्स ली थी ऑनलाइन पढ़ा मैंने। एक था डर एक बुक थी अम, अप, संघर्ष अपने विरुद्ध और एक मैंने बुक ली थी घर घर उपनिषद। तो बहुत मेरी लाइफ बेटर हुई है और डिप्रेशन से भी मैं टोटली बाहर आ गई और लाइफ को सही तरह से जीने का तरीका क्या है रियलिटी क्या है और ट्रुथ क्या है उसके बारे में बहुत कुछ पता चला मुझे। और गीता मैंने पहले भी सुनी थी पढ़ी थी पर उसका अर्थ अनर्थ ही मतलब वो सही अर्थ नहीं था। वो ऐसे कि वर्ड्स तो गीता के लेकिन उसका मीनिंग कुछ और ही मेरे को पता था। अब जाके मेरे को धीरे धीरे समझ में आ रहा है। आज संत सरिता में फर्स्ट टाइम जुड़ी हूँ मैं और ये मेरा पहला सीख सत्र है क्योंकि ऐसा सच मुझे कुछ अच्छे से इतना समझ में नहीं आ रहा था शुरू में पर अब मुझे समझ आना शुरू हुआ है। अहम आत्मा और जो प्रॉपर उसकी डेफिनेशन क्या है किस किस तरह आचार्य जी यूज करते हैं उन टर्म्स को वो मेरे को अब समझ में आने लग गया है। आज मैंने ये संत संहिता जैसे अटेंड करी है ना तो मुझे ये काफी कुछ रिलेट हो रहा था गीता समागम से। राही मनवा दुख की चिंता क्यों सताती है दुख तो अपना साथी है। सुख है एक छाँव ढलती आती है जाती है दुख तो अपना साथी है।